जी जनाब, once again welcome back after a break. और अब मैं थोड़ा सा जिक्र करूंगी पीएसएल के हवाले से। पीएसएल का तो आपने बड़ा सुना होगा, हमने उसके बड़े सीजन्स भी देखे हैं, एंजॉय भी किया है और अब एक्साइटमेंट भी है कि अगला सीज़न आने वाला है अगले महीने से। ये तो हो गई पीएसएल के हवाले से बात, लेकिन एक और मज़े की बात मैं आपको बताती चलूँ कि KashmirPremiereLeaugue ये भी एक नई चीज़ है, ये भी एक नया सीज़न है जो हमारे दरमियान आने वाला है और क्रिकेट लवर्स के लिए भी एक नई चीज़ है। तो इसमें किस तरह की चीज़ें होने वाली हैं वो उसके लिए मैं बड़ी एक्साइटेड हूँ, क्योंकि सुनकर मुझे बड़ा एक डिफरेंट सा सिनेरियो लग रहा है कि ये कश्मीर में ये चीज़ होने वाली है और बहुत मुख्तलिफ़ अंदाज़ में होगी। और वो क्या मुख्तलिफ़ अंदाज़ होगा वो हम पूछेंगे हमारे मेहमान से, क्योंकि he is the president of KashmirPremiereLeaugue. तो आइए welcome करते हैं, हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं आरिफ मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम, कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, thank you
बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लेकर आए।
thank you.
और आज बड़ा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, because जितने भी क्रिकेट लवर्स हैं उनके लिए एक और ये एक्साइटमेंट से भरपूर न्यूज़ है कि एक और इस तरह की लीग हमारे दरमियान में आने वाली है। और अभी इसकी ओपनिंग अगर सेरेमनी कहा जाए तो वो भी इस्लामाबाद के एक बड़े होटल में आप कर चुके हैं। तो ज़रा मुझे इसके बारे में बताइएगा कि इस लीग को स्टार्ट करने के लिए कैसे आपके दिमाग में आइडिया आया, और ऑलरेडी पीएसएल चल रहा था, फिर उसके बाद ये एक और नई लीग के लिए आपके जहन किस तरह से इस चीज़ को अप्रोच किया?
देखिए, वैसे तो पाकिस्तान का जो नेशनल गेम है वो हॉकी है, लेकिन ये कि जब क्रिकेट की अगर बात करें तो एक्साइटमेंट है, पैशन है।
True that,
It's not about cricket only, it is about the entertainment, it it is about the feeling कि अनफॉर्चुनेटली लास्ट पीएसएल जब जब चल रहा था तो उस वक्त कोविड की वजह से खैर ऑडियंस को हटाना पड़ा because of the SOPs और वो सारी चीज़ें।
वो अलग हो जाती है। हाँ, hmm, सही सही,
लेकिन मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा एक्साइटमेंट वापस भी आ रही है because NCOC ने एक छोटा सा एक नंबर अलाउ किया है इस दफ़ा के ऑडियंस उसमें आके पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसमें मैच देख सकते हैं।
हम्म,
तो आइडिया बेसिकली ये हम लोग एक प्रेजेंटेशन में थे विद प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर, चूँकि प्रीवियस ईयर हम लोगों ने पैराग्लाइडिंग फेस्टिवल एक हमने किया आज़ाद कश्मीर में and it went very successful माशाल्लाह से। उसमें कोई छत्तीस ममालिक से पैराग्लाइडर पायलट्स उसमें आए थे।
माशाल्लाह, ज़बरदस्त,
तो वैसे ही out of nowhere I was discussing with the Prime Minister के सो जस्ट इमेजिन के ऊपर पैराग्लाइडिंग हो रही है और नीचे क्रिकेट हो रही है।
हाँ हाँ, अच्छा।
तो he said what an idea, तो आप इसको करें initiate, we are with you.
<laughs> हाँ,
और uh, फिर उसका एक पूरे एक लीगल फ्रेमवर्क होता है, इसकी एक you know एक पूरा एक स्ट्रक्चर होता है जो आपको बनाने में साल साल लगते हैं आपको।
ओके, हम्म हम्म, बिल्कुल,
तो वो माशाल्लाह से we are done with everything और इस वक्त हम एक ऐसी स्टेज पे हैं कि अगले कुछ दिनों में हम इंशाअल्लाह ताला इसको लॉन्च भी करने जा रहे हैं। इसका ऑफिशियल एंथम और बाकायदा एक हमारा जो लॉन्च है वो हम मुजफ्फराबाद, because हम डिफरेंट जगहों पे अपने रोड शोज़ हम कर चुके हैं। Now the final destination is we are going to Muzaffarabad, जिस जगह पे ये इवेंट होना है तो वहाँ पे we will celebrate about this KashmirPremiereLeague and it will be a great message for the whole world कि Pakistani side के जो आज़ाद कश्मीर है वहाँ पे सेलिब्रेशन चल रही हैं, क्रिकेट हो रहा है, लोग एक्साइटमेंट।
अच्छा, okay, सही, okay, that's really great. Exactly, वो एक्साइटमेंट ही अलग होगी कि अब हमारे यहाँ पर जो है वो इस तरह की एक चीज़, एक ऐसा इवेंट हो रहा होगा, क्योंकि cricket lovers I I don't think so कि कहीं ऐसे नहीं होते कि ना मौजूद हो।
एग्जैक्टली।
तो क्रिकेट की जो एक वो जज्बा होता है ना देखने का और पता होने का कि हाँ भाई इस तरह का कोई इवेंट हो रहा है, तो वो एक बड़ा एक्साइटमेंट उसकी होती है। अच्छा, जैसे पीएसएल की कुछ बुनियादें थीं, कुछ तौर तरीके थे, क्या KPL के भी वैसे ही होने वाले हैं या कुछ मुख्तलिफ बुनियादें आपने डाली हैं उसके लिए?
देखिए पीएसएल तो माशाल्लाह it is proud of Pakistan.
Yes.
जैसे कि आप जानते हैं कि it is second largest league of the world.
हम्म।
एक पूरी एक एफर्ट थी, एक you know चार पाँच साल से चीज़ चल रही थी, उससे फिर पीछे अगर चले जाएं तो उस पर भी साल दो साल पाकिस्तान ने उस पर प्रॉपर काम किया पीएसएल पे, तो जो कि अप्रूव हुआ कि दुनिया की दूसरी बड़ी लीग बन गई है पीएसएल। तो पीएसएल हमारा बहुत बड़ा एसेट है और हमारे माथे का झूमर है ऑफ कोर्स। देखिए एक्चुअली अगर आप अगर थोड़ा सा इसका टीम्स की बात करें या पूरे सिनेरियो की बात करें तो आज़ाद कश्मीर हमें लगता था कि it was neglected, neglected in a sense के मतलब not on the negative side कि वहाँ पे आपको प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स नहीं थे, वहाँ पे प्लेयर्स को मौका नहीं मिल पा रहा था।
अच्छा। हम्म।
ऑफ कोर्स पाकिस्तान ने हमेशा मौका सबको दिया है, हर किस्म का खिलाड़ी।
जी, और ज़ाहिर है कश्मीर हमारा हिस्सा है।
एग्जैक्टली। तो वहाँ पे प्रॉब्लम ये था कि वहाँ पे चूँकि फार फ्लंग एरियाज़ में, फ़र्ज़ करें कि आप नीलम की बात करते हैं, आप फॉरवर्ड कहूटा की बात करते हैं, जहाँ पे ट्रैवल करने में it will take like कुछ दस बारह घंटे आपको लग जाते हैं, तो वहाँ पे प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था पहुँचना पाकिस्तानी के जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं क्रिकेट के।
हाँ। जी, जी, जी।
तो we have decided कि फिर हम इसको KashmirPremiereLeaugue को हम उस आखिरी बॉर्डर तक लेके जाएंगे जहाँ पे I don't know आपको आइडिया है या नहीं आइडिया, ऐसे बच्चे भी वहाँ पे मौजूद हैं जो कि कपड़े की बॉल बना के they play the cricket और नंगे पाँव क्रिकेट खेल रहे होते हैं।
हम्म। really? हाँ।
तो हमारी फैसिनेशन, हमारा पैशन वो बच्चा है, उसको हमने वहाँ से प्रमोट करना है, हमने उसको निकालना है।
ओके।
और ऑलरेडी हमने ट्रायल्स किए हैं तो the we got remarkable feedback. I mean it was so overwhelming कि हमने मीरपुर में और मुजफ्फराबाद में ट्रायल्स किए, we got six thousand plus entries, छः हज़ार बच्चे वहाँ पे आए जिन्होंने ट्रायल्स दिए, जिसके पास किसी के पास जूते हैं, किसी के पास प्रॉपर नहीं है।
हम्म।
अदरवाइज़ तो आपको एक प्रॉपर एक किट चाहिए होती है जब आप खेलते हैं उसमें।
किट चाहिए होती है। अच्छा, इसी सवाल में सर थोड़ी सी आपकी बात को काट रही हूँ, सॉरी। इस चीज़ को मैं ज़रा आगे लेकर इस तरह से चलूँगी कि आप लोगों ने जब इतना इतना सब कुछ देख लिया, आपको आइडिया हो गया कि वहाँ पर भी क्रिकेट का इतना पैशन है, इतने सारे बच्चे जो हैं वो इस तरह से इस, इस खेल के लिए दीवाने, तो आप लोगों ने पीएसएल में ही क्यों टीम बनाकर कश्मीर की नहीं डाली? आपने एक अलग से प्रीमियर लीग कश्मीर का क्यों स्टार्ट किया?
देखिए पीएसएल का ना अपना एक मॉडल है। पीएसएल because इस वक्त जो उसकी अपना जो स्ट्रक्चर है उसमें गालिबन if I am not wrong Kashmir की शायद टीम डालना पॉसिबल नहीं है फॉर मेनी रीजंस, उस पर मैं डिटेल में मैं नहीं जाना चाह रहा। तो हमारे पास एक स्पेस भी मौजूद थी और वो बच्चे हम एक्चुअली देख रहे थे कि जिनके जिनको मौका नहीं मिल पा रहा, because it is all about the sustainable factor कि अगर एक बच्चा नीलम से खेलने जा रहा है या you know किसी भी एरिया से खेलने जा रहा है, नीलम का मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि it's a very hard area, और उस हार्ड एरिया से जब बच्चे निकलेंगे कल को उनको अच्छे पैसे मिलेंगे खेलने के लिए, उनके घरों में चूल्हे अच्छे जलेंगे और अगर वो अफोर्ड नहीं कर सकते तो सिक्योर हो जाएंगे।
हम्म हम्म सही, मतलब एक फ्यूचर सिक्योर होने वाली बात है।
एग्जैक्टली। और वो सारी की सारी जो सस्टेनेबिलिटी है वो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में जाएगी और उन बच्चों के घरों में जाएगी जो शायद वैसे अपने आप को प्रोजेक्ट ना कर सकें।
बिल्कुल, एग्जैक्टली। अच्छा, साथ साथ एक और हमारे पास चीज़ मौजूद है जो मैं शायद आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अच्छा जी, इसी इसी गुफ्तगू के दौरान एक इंट्रो KashmirPremiereLeaugue के हवाले से हमारे पास मौजूद है, तो मैं चाहती हूँ कि हम पहले वो चल के देखें ताकि फिर उससे आगे चलकर और मज़ीद हमारी खूबसूरत गुफ्तगू हो सके। तो let's check it out. Okay जी, तो ये हमने देखे जो ऑफिशियल जो टीम लोगोज थे ये हमारे पास मौजूद हैं। तो ये मुझे बताइएगा कि कितनी टीम्स इसमें शामिल हो रही हैं?
देखिए हमारे पास छः टीम्स हैं।
अच्छा, रीजन्स के हवाले से, ओके।
बेसिकली हमने रीजन्स को डिवाइड किया है इसमें। रीजन्स को हमने डिवाइड किया। फर्स्ट मीरपुर रॉयल्स है, कोटली पैंथर्स है, रावलाकोट हॉक्स, बाग स्टैलियंस, मुजफ्फराबाद टाइगर्स और एक एक्साइटिंग टीम है ओवरसीज़ वॉरियर्स।
ओवरसीज़, अच्छा ओवरसीज़ का क्या मतलब?
देखिए जब हम इसकी प्लानिंग कर रहे थे तो उस वक्त बहुत सारे आइडियाज़ आ रहे थे, डिस्कशन चल रही थी, because एक बहुत बड़ा क्रिएटिव यूनिट भी हमारा जो इस पर वो काम कर रहा है।
हम्म हम्म
ओवरसीज़ वॉरियर्स का कॉन्सेप्ट ये है कि ये ये वो वॉरियर्स हैं जिन्होंने साठ की, सत्तर की और अस्सी की दिहाई में आज़ाद कश्मीर से गए, इनकम के लिए गए, मतलब कुछ बरतानिया में सेटल हैं, मिडल ईस्ट में हैं, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, और पाकिस्तान के लिए फ़ॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भेज रहे हैं, वहाँ से रेमिटेंस भेज रहे हैं।
आ, अच्छा अच्छा अच्छा।
तो उनको ट्रिब्यूट पेश करने के लिए हमने ये टीम उनके उनको डेडिकेट की है, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान के लिए एक अच्छा बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है।
अच्छा।
सो ओवरसीज़ वॉरियर्स टीम सारी कश्मीरीज़ की है, बट एग्जैक्टली एग्जैक्टली मैं आपको एक मज़े की बात बताऊँ, एक चीज़ बीच में रह गई थी कि ट्रायल्स इतने एक्साइटिंग थे हमारे कि एक तो जब हमने ट्रायल्स लिए,
ठीक है, लेकिन वो रिप्रेजेंट ओवरसीज उनको लोगों को कर रहे हैं। हाँ।
सईद अजमल और अज़हर महमूद ख़ास तौर पे वो हमारे स्टार्स हैं, उन्होंने ट्रायल्स लिए, वो कहते हैं हमें समझ नहीं आ रहा था कि हम किस बच्चे को पिक करें और किसको ना पिक करें।
सही। पिक करें। ओ
स्पीड वहाँ पे बहुत ज़्यादा थी बॉल्स की, because वहाँ के जो बच्चे हैं बड़े जफाकश बच्चे हैं।
अच्छा, आपने सारे नए प्लेयर्स रखे हैं टीम्स के अंदर?
सॉरी?
सारे नए प्लेयर्स रखे हैं जो फ्रेशर्स होते हैं, या उनके साथ आपने?
नहीं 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 वो एक, एक पूरा प्रोसेस है, टीम कॉम्पोजिशन जो है ना, वो मैं आपको थोड़ा सा वो लास्ट ही ऐड कर रहा था कि हमारे पास कोई आठ दस बच्चे ऐसे आए थे जो ओवरसीज से स्पेशली ट्रायल्स देने के लिए आए थे।
हम्म। हाँ।
बरतानिया से लोग आ रहे थे, यूरोप से लोग आ रहे थे, मिडल ईस्ट से आ रहे थे, तो that was Covid की सिचुएशन में।
अच्छा अच्छा। हम्म।
सो, हमारे लिए बड़ी इंकरेजिंग थी। सॉरी, uh, दूसरा क्या सवाल था आपका?
वो टीम के हवाले से था कि जितने जो आपकी टीम मेंबर्स बने हैं, जो जितनी भी बड़ी टीम बनी है उसमें सारे फ्रेशर्स ही हैं, जो आप जैसे बता रहे थे कि बहुत ही तादाद में आपके पास नए बच्चे आए जिनको चूज़ करना मुश्किल हो रहा था, तो उन्हीं पे बेस है ये पूरी टीम, या और अपने जो नेशनल हीरोज़ हैं उनको भी उसमें आपने शामिल?
हाँ, नहीं नहीं नहीं, it's नहीं नहीं नेशनल हीरोज इसमें डेफिनेटली हैं। It's a team composition. हमारा बीस का स्क्वाड है, बीस के स्क्वाड में से हम पांच प्लेयर्स हम पिक कर रहे हैं फ्रॉम द ट्रायल्स, और वो पांच प्लेयर्स ऐसे होंगे जो बिल्कुल फ्रेश होंगे और उनको मौका मिलेगा शाहिद आफरीदी के साथ खेलने का, मोहम्मद हफीज़ के साथ खेलने का, बाबर आजम के साथ खेलने का।
ओके। अच्छा। अच्छा। वाओ।
सो उनका जो एक्साइटमेंट लेवल होगा उनमें कॉन्फिडेंस आएगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह अगले कुछ सालों में we can produce the players to Pakistani team and we can produce the players to the PSL teams.
सही। That's really great to that. बिल्कुल। अच्छा जी, ये भी बताइएगा, नेशनल हीरोज़ पे भी बात हो गई, इंटरनेशनल क्रिकेटर्स को भी आप टीम्स में जो है वो ऐड ऑन करेंगे या सिर्फ ये बेसिक नेशनल बेसिस पर ही चलेगी?
नहीं देखिए, इसमें दो तीन फैक्टर्स हैं। एक तो ये है कि हम चूँकि it's a new league, जब नई लीग होती है तो उसमें बहुत सारे इश्यूज चल रहे होते हैं, फिर रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, मसाइल होते हैं। तो for the first year we are using Pakistani players only.
हम्म।
लेकिन इसके अंदर हमने थोड़ा जो सेगमेंट है, जो ओवरसीज़ का या फॉरेनर्स का सेगमेंट हमने इस तरह से डाला है कि कमेंटेटर सारे इंटरनेशनल हैं, आईसीसी स्टैंडर्ड के कमेंटेटर्स हैं, और उसके बाद फिर हमारे मेंटोर्स डिफरेंट आ रहे हैं।
अच्छा।
जैसे एक टीम हमारी है, उसने सर विव रिचर्ड को लिया एज एज अ मेंटोर।
ओहो।
तो इस किस्म की वो मतलब चीज़ें जो इन्वॉल्वमेंट है, जो प्लेइंग इलेवन है, उसके अंदर ऑफ कोर्स सारे पाकिस्तानीज हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये जो छः टीम्स आपने बनाई हैं, इसके जो कैप्टन्स होंगे वो आप लोगों ने लॉक कर दिए हैं, तो वो कौन-कौन से होंगे?
देखिए, हर लीग का अपना स्ट्रक्चर होता है।
अच्छा।
हमारा बेसिकली स्ट्रक्चर ये है कि हमने दो आइकन प्लेयर्स सब टीम को अलाउ किए हैं कि आप दो आइकन प्लेयर्स ले सकते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे फ़र्ज़ करें कि मुजफ्फराबाद टाइगर्स ने अपना आइकन प्लेयर शाहिद खान अफरीदी को लिया, is the one of the biggest stars in Pakistan, और मेरा ख्याल है कि बहुत सारे शोबे स्टार से he is better than those stars अगर फॉलोइंग की बात करें तो।
yes.
फिर हमारी जो कोटली पैंथर्स है उन्होंने मोहम्मद हफीज़ को पिक किया, मीरपुर रॉयल्स ने पिक किया, शोएब मलिक को पिक किया उन्होंने। तो इस तरह से ऑलरेडी उनकी एक्विजिशन चल रही है।
अच्छा, मतलब आपने उन लोगों को वो मौका दिया कि वो चूज़ कर सकें।
हाँ, सिर्फ दो प्लेयर चूज़ कर सकते हैं वो, और जो बाकी के सारे प्लेयर्स हैं वो ड्राफ्ट में आएंगे, जिस तरह से इंटरनेशनल क्रिकेट का ड्राफ्ट होता है, और उस ड्राफ्ट के अंदर वो वो भी आप कोर्स लाइव देखेंगे फ्रॉम मुजफ्फराबाद।
दो प्लेयर्स, ओके। अच्छा, ठीक ठीक ठीक।
तो वो जो ड्राफ्ट सिस्टम है उसका जो पूरा प्रोसीजर मैकेनिज्म होता है, उसी मैकेनिज्म के तहत वो बैठ के अपने अपने प्लेयर्स और अपनी टीम फाइनलाइज करेंगे।
हम्म हम्म। सही। तो ये कब से आप स्टार्ट ले रहे हैं इसका?
ये फोर्टीन ऑफ मई से इंशाल्लाह we starting till twenty seventh of May, और अठारह मैचेस इसमें हमारे हैं, because we are going with single round.
okay.
Single round के बाद ऑफ कोर्स सेमीज़ पे जा रहे हैं, उसके बाद हम फाइनल पे जा रहे हैं, और ये सारी की सारी गेम्स इंशाल्लाह मुजफ्फराबाद से आप लाइव देखेंगे।
हम्म। ग्रेट।
और दूसरा ये आप वर्ल्ड वाइड ब्रॉडकास्ट आप देखेंगे। It's not about Pakistan only, it is about UK, Europe, Middle East, USA, आप हर जगह पे इसको KashmirPremiereLeaugue को लाइव देखेंगे इंशाल्लाह।
अच्छा, amazing. मतलब दैट्स that means कि अभी तक सारी जितने भी प्रोसीजर्स थे सारे ख़त्म हो गए हैं, बस अब गेम स्टार्ट होने की देर रह गई है।
बस गेम गेम इंशाल्लाह ऑन होने लगी है।
<laughs> अच्छा, अगर इसके एंथम के हवाले से बात की जाए तो इस पे किस तरह का आपका काम हुआ है? क्या स्पेशल एंथम आपने प्रिपेयर किया एंड then उसमें किस तरह से लोगों को कास्ट किया, क्या वो रहा तरीक़ेकार?
देखिए, एंथम में ना हमने एक बड़ा एक एक फैक्टर डालने की कोशिश की है, जुबिलेशन डालने की कोशिश की है, because देखें अगर आप आज़ाद कश्मीर की बात करते हैं तो वहाँ पे हर किस्म की एक्टिविटी हो रही है। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, हर एक के पास फंडामेंटल राइट्स हैं कि किसी ने सियासत करनी है वो सियासत कर रहा है, खेलना है खेल रहा है, एजुकेशन में जाना है, हेल्थ में जाना है, किसी में।
हम्म।
तो अगर आप इसको कंपेयर करें विद the occupied side, अच्छा इसके अंदर हमने बेसिकली तकरीबन कोई ट्वेंटी सिक्स जो टॉप स्टार्स हैं उनको हमने लिया और उनको हमने अपने स्क्वाड का हिस्सा बनाया।
ओके, ठीक है।
For example Jahangir Khan is part of it, Samiullah, Mehwish Hayat, Ayesha Umar, we got Neelam Munir, Shan himself, Shahid Afridi और फिर uh, बाकी और भी काफ़ी सारे इसमें लोग।
अमेजिंग, ओके,
तो ये वो हमने एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया है। I think it is one of the biggest productions ever, because हम खुद काफ़ी अरसे से फॉलो कर रहे हैं स्पोर्ट्स को।
सही
स्पोर्ट्स की it is one of the biggest productions ever.
सही है। तो अच्छा, ये मुझे बताएं, इस प्रीमियर लीग के जो मैचेस होंगे वो सिर्फ कश्मीर में ही होंगे या पाकिस्तान में भी और दूसरी सिटीज़ में हो सकते हैं?
देखिए, हमें जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो एन ओ सी हमें जारी किया है, जो हमें सैंक्शन किया है, उसके मुताबिक हम इसको रावलपिंडी और मुजफ्फराबाद दोनों जगहों पे कर, हम गद्दाफ़ी में भी कर सकते हैं, नेशनल स्टेडियम में भी।
अच्छा।
We met with the Chief Minister Sindh, हम बड़े एक्साइटमेंट थी, कहते हैं कि जी मलिक साहब इस तरह करेंगे, दो मैचेस इधर ले आए, आपको जितनी एडिशनल कॉस्ट होगी हम बेयर करेंगे because we want to support Kashmir.
हम्म। हाँ।
तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि मैंने कहा सर पहली लीग है, हमें ज़रा करा लेने दें सुकून से, उसके बाद फिर हम इसको देख लेंगे। बट देखें इसका जो एक्चुअल थीम है ना, that has to be broadcasted from Muzaffarabad only.
अच्छा। अच्छा, वो आपने उसको बेसिक रखा हुआ है।
हम रावलपिंडी में, हालांकि वहाँ पे हमें फैसिलिटीज़ का इश्यूज आ रहे हैं, चीज़ें आ रही हैं, और अल्लाह ताला के फजल करम से वहाँ पे फ्लड लाइट्स भी लग रही हैं। You just imagine कि मुजफ्फराबाद की वैली है अंदर, you know एक क्रिकेट ग्राउंड है और फिर ऑल अराउंड वैली है। अभी बहुत सारे इमेजेस आप लोगों ने ग्वादर के देखे हैं।
हाँ।
ग्वादर is amazing मतलब स्टेडियम जो उसको आईसीसी ने भी ट्वीट किया।
एग्जैक्टली।
तो हम हमें बड़ी खुशी होगी कि जब आईसीसी या इस किस्म के इदारे <clears throat> मुजफ्फराबाद क्रिकेट ग्राउंड को ट्वीट कर रहे होंगे with fully loaded flood lights.
Exactly.
और by the way flood lights इसमें हम वो लगाने जा रहे हैं जो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में हैं।
हाँ।
इसमें एलईडी फ्लड लाइट्स पे हम जा रहे हैं। तो LED flood lights is a new concept in Pakistan और फर्स्ट टाइम इंस्टॉलेशन होगी पाकिस्तान में इसकी। So we are going with all standards, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं उसके मुताबिक।
सही।
बस आप लोगों की सपोर्ट अगर दुआ होगी तो इंशाल्लाह हम इसको
इंशाल्लाह बिल्कुल। और आ, यहाँ आज हम बैठे हैं, इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं, तो डेफिनेटली ATV के तवस्सुत से ये बहुत सारा अच्छा एक रिस्पांस आपको मिलेगा इंशाल्लाह, और बहुत अच्छा काम है।
हम्म। नहीं बल्कि आपकी सारी टीम को we would like to invite कि आप फाइनल आके देखें।
और जिस तरह से Oh that's really great, I love cricket myself.
और आज़ाद Kashmir में हाँ
<laughs> तो मैं तो खैर वैसी क्रिकेट की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, तो मैं पहले खेलती थी बचपन में।
खेलती तो नहीं है अब? <laughs>
<laughs> तो खैर क्रिकेट से किसको इंटरेस्ट नहीं होता, मेरे ख़्याल से हर बच्चा हर घर के अंदर हर गली में मौका जब मिलता है तो क्रिकेट ही खेल रहा होता है।
एग्जैक्टली
तो जब आपको देखने का मौका मिलता है और आपको अपने नेशनल हीरोज़ के साथ, और जिस तरह से अभी आपने बात की कि मुजफ्फराबाद की खूबसूरत वादियों में अगर ये इस तरह की चीज़ मुनक़िद होगी तो ज़ाहिर सी बात है कि इंटरेस्ट लेवल आपका यहाँ से यहाँ चला जाएगा।
एग्जैक्टली
एंड uh, बहुत एक अच्छा इनिशिएटिव आपने लिया है। और स्पोर्ट्स जो है क्रिकेट के हवाले से बेसिकली, क्योंकि अगर हम देखें तो बहुत सारी चीज़ें इतनी डिप्रेसिंग सामने आ रही होती हैं, लेकिन उसके बिहाफ पे अगर हम ये इस तरह के इवेंट्स ऑर्गेनाइज़ करवाएं तो उसके लिए सबसे बेटर है कि हमारे लोग जो हैं वो खुश होते हैं इन सारी चीज़ों को लेके।
ऐसे ही है। और दूसरा ये कि हमने फुली ऑन बोर्ड लिया आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट को इसमें। माशाल्लाह से आ, आपको इस बात से खुशी होगी कि हमारे patron in chief is the President Azad Kashmir, then we got the chairman Prime Minister Azad Kashmir, और decisions of course it's a private league, but her cheese discuss हो रही है गवर्नमेंट से।
hmm hmm. सही।
तो Government of Pakistan is supporting us a lot, Pakistan Cricket Board की तरफ से बड़ी सपोर्ट है। तो अल्हम्दुलिल्लाह we are getting a remarkable support और हम समझते हैं कि एक it is one of the biggest cause ever जो uh, 1947 से लेकर आज तक का पाकिस्तान है, ये गालिबन सबसे बड़ा कॉज होगा बिकॉज़ करोड़ों लोग अक्रॉस द ग्लोब आपके मुजफ्फराबाद क्रिकेट स्टेडियम से लाइव इस क्रिकेट को देखेंगे।
Amazing, amazing, amazing. So best of luck Arif साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि एक तो बहुत आपने अच्छा इनिशिएटिव लिया है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको मज़ीद इसमें कामयाब करे और ये पहला जो लीग है ये इस तरह से लोगों के दिलों में बैठ जाए कि फिर आप back to back back to back हमें सीजन्स देते चले जाएं।
Thank you, thank you very much. इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह,
और हमें भी उस चीज़ का इंतज़ार रहेगा कि जब ये स्टार्ट होगा तो हम भी बड़े जोश व खरोश से इसे देखेंगे। और मेरे ख्याल से जितने भी हमारे नाजरीन हैं उनको भी जो, और ख़ास तौर पर क्रिकेट लवर्स, उनके लिए तो ये सबसे बेहतरीन गुड न्यूज़ हो गई है। Thank you once again.
Pleasure, my pleasure.
इसी के साथ नाजरीन यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ ही रहिएगा।